फिल्म LalsinghChaddha की एडवांस बुकिंग ने मचाया तहलका। बॉक्स ऑफिस पर अक्षय कुमार की रक्षाबंधन को पीछे छोड़ काफी आगे निकल रही है amirkhan की LalsinghChaddha. आखिर कहां गया बाइकॉट का असर? नमस्कार, Sanatan Times में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं आपके साथ अभिषेक शर्मा। एक तरफ LalsinghChaddha, जी हां, amirkhan की फिल्म LalsinghChaddha को लेकर के सोशल मीडिया पर बाइकॉट LalsinghChaddha ट्रेंड कर रहा है, तो वहीं इस बीच फिल्म की एडवांस बुकिंग मनी ने लोगों के बीच तहलका मचा दिया है। दरअसल आपको बता दें कि 11 अगस्त को अक्षय कुमार की फिल्म रक्षाबंधन और amirkhan की फिल्म LalsinghChaddha दोनों ही एक साथ बॉक्स ऑफिस पर रिलीज हो रही हैं। ऐसे में इन दोनों ही फिल्मों की एडवांस बुकिंग शुरू हो चुकी है और अब बॉक्स ऑफिस पर इन दोनों ही फिल्मों के कलेक्शन का डेटा भी सामने आ चुका है, जिसे देखने पर यह साफ पता चल रहा है कि आखिर amirkhan की फिल्म LalsinghChaddha पर बाइकॉट का कितना असर है। बॉक्स ऑफिस इंडिया की एक रिपोर्ट के मुताबिक सामने आए दोनों ही फिल्मों की एडवांस बुकिंग के आंकड़े ये बता रहे हैं कि इस बार बॉक्स ऑफिस पर amirkhan का बोलबाला रहने वाला है। रिपोर्ट की माने तो amirkhan की LalsinghChaddha अब तक एडवांस बुकिंग में 8 करोड़ की कमाई कर चुकी है, जबकि अक्षय कुमार की रक्षाबंधन ने एडवांस बुकिंग में 3 करोड़ ही बटोरने में सफलता पाई है। जाहिर है ऐसे में LalsinghChaddha का विरोध करने वाले, यानी कि सोशल मीडिया पर बाइकॉट LalsinghChaddha लिखने वाले भी amirkhan की फिल्म देखने के लिए तैयार हैं। ऐसे में आपसे एक बड़ा सवाल ये है कि क्या आप भी ऐसे ही लोगों में शामिल हैं जो कि सोशल मीडिया पर तो LalsinghChaddha यानी कि amirkhan की फिल्म का विरोध कर रहे हैं, लेकिन चोरी छिपे इस फिल्म को देखने जाने के लिए एडवांस बुकिंग करा रहे हैं? आप खुद से ये सवाल जरूर पूछें, क्या आप उन्हीं लोगों में शामिल हैं जो ऊपर से कुछ और और अंदर से कुछ और होते हैं? amirkhan की फिल्म LalsinghChaddha की एडवांस बुकिंग पर आप क्या कहना चाहते हैं? आप हमें कमेंट करके अपनी राय जरूर बताएं। साथ ही साथ ये भी बताएं कि क्या ये वही लोग हैं जो LalsinghChaddha का विरोध कर रहे हैं और चोरी छिपे फिल्म को देखने की एडवांस बुकिंग करा रहे हैं? क्या सोचते हैं आप, और आप फिल्म को लेकर के क्या राय रखते हैं? क्या आप इस फिल्म को देखने जाने वाले हैं या फिर आप बायकॉट करने वाले हैं? कमेंट सेक्शन में फटाफट लिखकर अपनी राय जरूर बताएं। इस वीडियो में फिलहाल इतना ही, और ज्यादा से ज्यादा इस वीडियो को शेयर करें ताकि और लोगों को भी आपकी राय पता चल सके। धन्यवाद।